कहा जाता है कि अगर कुछ करने की लगन और जस्बा हो तो किसमप पलगते देद में ही लगती हम बात कर रहे हैं दक शोटो कंपनी की जिसने अक्टोबर 2011 में मात्र 20 लोगों के स्टाफ के साथ महिंद्रा ट्रक एंड बसेस के और थ्राइस डीलर्शिप के जर्नी की शिरुवात की और आज 10 सालों में 150 लोगों की टीम के साथ पूरी इंडिया में अपने आपको टॉप सेलिंग डिलर्शिप में स्थाफित किया इनिशली अगर बात करें तो काफी चालेंजेस थे एलवाई इशू होने के बाद में इवन फाइंडिंग लैंड इसेल्फ वाज बिग टास्क फोर अस हाइवे पे लैंड क्लियर टाइटल की मिल नहीं रही थी छे मेने हमारे प्रैक्टिकली इसी में वेस्ट हो गए इवेंच्वली हमने महिंद्रा को कन्विंस किया और एड बी सेटल फॉर ए लैंड इन इन्डेस्ट्रियल एरिया बट वो हाइवे से एक रोड अंदर थी और इवन अगर कंस्रुक्शन की बात करें तो कमर्शल वेहिकल इन्डेस्ट्री में पहली बार ऐसा था कि महिंद्रा इस तरह के एक स्ट्रॉंग शोरूम और वक्शॉप कॉंसेप लेके आई थी डिजाइन ले आउट जो की इन्डेस्ट्री में इस तरह का बहुत नया था हो तो उनको meet-out करने के लिए बहुत सारे उनके norms थे, guidelines थी, audit थी जिसमें की काफी time हमारा चला गया बट जब वो dealership setup तर तयार हुआ तो वो अपने आप में एक मिसाल था कमर्शल वेहिकल इन्डेस्ट्री में बहुत नया तरह का concept था जिसमें की हालंकि हमको time बहुत लगा बट जब वो तयार होके आए तो एक अलगी level का था जिसको की customers और सबने बहुत appreciate किया उदैपूर, राजस्मन और निम्बा हेडा जैसे challenging areas जहाँ पे commercial vehicle industry के बरसों से established दूसरे brands बहुत ज्यादा dominate करते हैं वहाँ पर भी दक्ष ओटो ने न केवल एक मजबूत पैर जमाने में सक्षम हुआ बलकि वहाँ भी नहारने वाले खिलाडी के रूप में खुद को स्थापित कर लिया और ये जाबित कर दिया कि कठिन संगहर्शों के बावजूर भी सफलता हासिल की जा सकती है एक एक करके रिटेल कस्टमर्स कोई हम गाड़ी दे पाए बड़े फ्ली टोनर्स कन्विंस नहीं थे महिंद्रा पे जाने में उस वक्क क्योंकि नया प्रोडक्ट था सब कुछ नया था हमने काफी लोडे ट्रायल्स दिये काफी डेमोस करे तब जाके कहीं हमको जो पहली सफलता हासिल हुई थी वो करीब जैनवरी 2012 में हमने एक एक करके करीब 20 गाड़ियां करी उस जैनवरी के महिने में और जो हमारी पहला बड़ा बेक्ट्रू था वो एक दस गाड़ी की डिल थी वो मार्च में हुई थी प्रियंका ट्रांस्पोर्ट की तो उसके बाद थोड़ा सा confidence जो हमारा था जो हमारी sales team का था और जो finances का था वो महिंदा की तरफ बढ़ा और इस तरह से हमने फिर आगे दिरे-दिरे करके हम बढ़ते गए इसके बाद दक्ष ओटो रुका नहीं बलकि अपने मंजिलों को पाने के लिए लगातार आगे बढ़ता रहा और ट्रैक्टर ट्रेलर और मल्टी एक्सल वेहिकल में खुद को एक लीडिंग प्लेयर के रूप में स्थापित करने के बाद दक्ष ओटो ने टिपर में भी एक स ट्रक और बसेज में सबसे ज्यादा मार्केट शेयर में से एक है दक्ष ओटो की सफलता का श्रेंग हमारे प्रफेशनली कौलिफाइड, डाइनमेक और यंग टीम मेंबर्स को मिलता है जिनोंने स्री विकास श्रीमाली और प्यू श्रीमाली की लीडर्शिप में दक्ष लंदियों को अपने नाम किया अगर मेजर फ्लीट हमने दी है किसी कस्टमर्स को तो हमने काफी नई चीजे उसके लिए चालू करी थी महिंद्रा की तरफ से कि ऑंसाइट सपोर्ट हम लोग कस्टमर्स को देते थे सर्विस गारेंटीज हमने चालू करी है पार्ट के लिए भी हमने इनिशली गारेंटीज चालू करी है कि इतने मिनिमम पार्ट्स आपको डिलर्शिप्स पे मिलेंगे और अगर नहीं मिलते हैं तो हम आपको वो फ्री में प्रोवाइड करा के देंगे उसकी वज़े से हम लोगों ने काफी बड़ी डील्स भी क्राक करी है प्लस उसकी वज़े से जो फर्स हमारा उनसाइड सपोर्ट था वो यहां से उदैपूर से 200 किलोमेटर दूर था तो वो हमारे लिए इटसेल्फ चैलेंजिंग था कि 200 किलोमेटर दूर पूरी फ्लीट को मैनेज करना है वहां पे टीम को मैनेज करना है पार्ट सव अबिलिटी अरेंज करा के रखनी है लेकिन हमने बखुबी एक साल तक उस कस्टमर्स को ऑंसाइड सपोर्ट प्लस कस्टमर्स को कॉन्फिडेंस आया कि प्रोड़क्त की परफॉर्मेंस आफी अच्छी है सर्विस नेटवर्क्स हमने धीरे धीरे ग्रैजुली जैसे जैसे वाइबलीटी हमारी आती रही तो हमने सर्विस नेटवर्क एक्स्पांड करा उसके बाद एक-एक करके राजस्थान के दक्षन और पश्चिम हिस्से के साथ जिले उदैपूर्ट, चित्तौरगड, राजस्मन, सिरोही, डुंगरपूर, बंस्वाड़ा, प्रतापगड़ में अपनी मौजूद्गी से एक अलग ही पहचान बनाई निम्बा हिडा जैसे सिमेंट हब में भी दक्ष ओटो ने 1500 से भी ज्यादा महिंद्रा ट्रक्स बेचे हैं और खुद को एक अग्रणी खिलाडी के रूप में स्थापित किया है कहते हैं कि अगर आप कस्टमर की सुनेंगे तो कस्टमर आपको ही चुनेगा जैसे कस्टमर की हर डिमांड को पूरा करके हम एक मजबूत रिष्टा बनाने में सफल हुए है हमारे लिए सबसे खुशी की बात ये थी कि जब हमने बड़े कस्टमर की डील क्रैक करी और बड़ा बिजनस हमारे साथ एक ही मन्त में आया जो हमारे टारगेट्स को भी पूरा करता था हमने शुरुवाती दौर में बनालाल जी को दस गाड़िया दी टिपर्स उसके बात में हमने ललिज जी पारक को पाँच गाड़ी से स्टार्ट करा था उनका हर मन्त औन मन्त फिर हमने उनको सेलिंग चालू करी आज उनके पास में 400 प्लस गाड़िया हो गई है मितुल लॉजिस्टिक्स को हमने 10 गाड़िया डील करी थी इन 10 सालों में दक्ष ओटो के तरक्की का अंदाजा आप हमारे डीलर्शिप में ISO 9001 के मिले सर्टिफिकेट से लगा सकते हैं अपने कस्टमर्स को 24 by 7 अवेलिबिलिटी के साथ वर्ल्ड क्लास फिसिलिटी को मेंटेन किया है इसके साथ ही अपने employees की security को ध्यान में रखते हुए हमने काफी सारे policy support जैसे PF, ESI, Medical Insurance, COVID-19 Protection Plan जैसे कई बहतर इंतजाम भी किये आपको बता दे कि Federation Automobile Dealer Association और उदैपूर Chamber of Commerce and Industry जैसे प्रतिष्ठित organization के भी हम member हैं दक्ष ओटो को अपनी कड़ी मेहनत और संघज के लिए वर्ष 2017 में, medium market category में, पूरे भारत में, best dealership के लिए और वर्ष 2018 में, highest HCV sales, tractor trailer sales and tipper sales के लिए लागातार दो साल awards मिले दक्ष ओटो को देश के प्रतिष्ठित अंग्रेजी अखवार, Economic Times ने वर्ष 2018 में, Top 100 Power Dealers में सम्मिलित किया इसी के साथ, दक्ष ओटो ने 2018 के, Apollo CB Awards के Top 3 Dealers के नॉमिनेशन को भी अपने नाम कर लिया जिसके बाद, हमारा बनोबल और भी ज्यादा मस्बूत हो गया 2021 में, इतने सालों की विरासत को आगे बढ़ाते हुए दक्ष ओटो ने Honda Motorcycles and Scooters India Private Limited के साथ साज़िदारी करके, अपनी दक्ष होंडा के साथ, टू विलर सेग्मेंट में कदम रखा कोची महिनों के अंदर इसे बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिलने लगा जिसका उदेश्य इस सेग्मेंट पे भी सफलता को दोहराना है दक्ष ओटो एंप्लोईस की जरूरतों और महत्ता को समझता है इसलिए डीलर्शिप की शुरूआत से ही HR डिपार्टमेंट रखा है जो ये सुनिश्चित करता है कि टीम की सारी जरूरतों का ध्यान बखोबी रखा जा रहा है फ्रेशर्स हों या सीनियर एंप्लोईस सब का मनोबल बनाये रखने के लिए हम हर महिने अलग-अलग fun activities जैसे staff picnic, blood donation camp, anniversary celebrations, exciting games और quiz programs का आयोजन भी करते रहते हैं दक्ष ओटो की management team कई CSR activities करवाती है जैसे tree plantation, अलग-अलग schoolों में stationary distribution, COVID-19 support में भी लगातार active रही दक्ष ओटो अपने customers को best और innovative technology की excellent service प्रवाइड करके सर्वश्रेश्ट performance करने वाली dealership के भागिदार बनने का प्रण लिये हुए अपने काम में लगातार आगे बढ़ रहा है एक चीज जो हमने इन 10 सालों में सीखी है इन 10 सालों के business का जो journey है हमारी जो हमने सीखी है कि सफलता का कोई shortcut नहीं होता है आपको निरंतर परिश्रम और hard work करते रहना पड़ता है लगे रहना पड़ता है पूरी लगन, इमानदारी और शिदत के साथ तब ही आप किसी मुकाम तक पहुँच पाते हैं और यह जो शिक्षा है, यह जो learning है यह सबसे ज़ादा हमको अभी COVID times में मिली है जहांपे कि हमने बहुत ज़ादा काम किया है towards increasing our workshop revenue, towards increasing our profitability towards managing our day-to-day operations and meeting our expenses through service revenues itself क्योंकि sales का तो क्या है, काफी cyclical है काफी dependency है, काफी market driven factors पे है लेकिन अगर आपका एक strong customer base है तो workshop revenues जो है, वो एक ऐसी है जो continuous चलती रहती है और अगर आपकी service अच्छी है, अगर आपका network strong है अगर आप time to time customer को service दे रहे हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपको dealership manage करने में कहीं भी कोई दिक्कत आने वाली है कहा जाता है कि संघर्ष एक परिक्षा के समान है जिसमें उतीन होकर ही आप सफल हो सकते है और उस परिक्षा को दक्ष ओटो ने बखुभी उतीन करके अपने आपको इस मुकाम तक पहुचाया है जो आज की युगाओं के लिए एक प्रिणना का सोत बन सकता है जो आज की युगाओं के लिए एक पहुचाया है जो आज की युगाओं के लिए एक पहुचाया है